वाइफ पर चीट करने के लिए आदमे एक होटेल में आया हुआ था एक गुंडे को पता चला उसे बहुत मारता है और इसके बाद उसे ब्लैकमेल करने लग गया था इस गुंडे को जो भी चाहिए इसे पाने के लिए किसी को मारने से भी नहीं घबराता आगे मूवे में और एक ट्विस्ट आता है जो इसे बहुत इंट्रेस्टिंग मनाता है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको डिरेल्ड ये 2005 की एक हॉलिवोड थ्रिलर मूवी एक्स्पेंड करने वाला हूँ अगर आपको विडियो चलागता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर इसके पावरफुल एंडिंग के लिए इसे अंतक जरूर देखेगा अब बीना किसी दरी के एक्स्पेंशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम अमारे मेन क्यारेक्टर चार्ल्स और उसकी फैमिली को देखते हैं उसकी वाइफ और वेटी है वेटी को डाप मेडिस की बहुत ही खतरनाक विमारी है तो इस वज़े से उसका ऑपरेशन करने का इन्होंने बहुत बार ट्राय किया है पर उसकी बोड़ी इन और गन्स को रिजेक्ट कर देती है एक न्यू मेडिसन आ चुका तो जो बहुत ही एक्सपेंसिव था पर हस्बर्ण वाइफ मि बहुत मेहनत करते हैं विसरे साथ सालों में इन्होंने सारे पैसो को इखटा कर लिया था आज जब चार्स अपने काम पर जा रहा था तो अपनी ट्रेन मिस कर देता है वह बहुत लेट था तो इस वज़े से अलग ट्रेन का तिकेट भी नहीं लिपाता टीसी ने उसे पकड लुसिंडा मजाग में गहती है कल तो तुम्हें टैक्स वगिरा सब कुछ देना पड़ेगा इसी तरीके से इनकी बात्ची स्टार्ट हो गई थी एक दूसरे के बारे में इन्होंने जान लिया लुसिंडा एक बहुत बड़ी फर्म के लिए इन्वेश्मेंट बैंक कर थी और चार्ल्स एडवर्टाइजिंग में काम करता था इनका सफर खतम होने के बाद चार्ल्स ने का कल मैं तुम्हें फिल से इसी ट्रेन में मिलूंगा लुसिंडा गहती है कल हमारी एक डेट हो जाएगी चार्ल्स को से मिलकर बहुत अच्छा लगा था इसके बाद नेक से इ लिगली इस ऑफिस से कॉम्पेटर्स चुरा रहा था चार्ल्स ने देख लिया पर इसे नजर अंदाज कर दिया विंस्टन इस बात के लिए उसे बहुत ही ग्रेटफूल था ऑफिस में चार्ल्स के आज एक मिटिंग होती है जिसमें उसे पता चलता है कि एक बहुत ही बड उसकी वाइफ को उसे देने के लिए टाइम ही नहीं होता ये दोनों हमेशा अपने बेटी को लेकर टेंशन में होते हैं तो इस वज़े से इंटिमेट भी नहीं हो पाते हैं अगली दिन चार्ल्स फिर से लुसिंडा से मिला ये बातों बातों में अपने फैमिली के बारे मे एक दूसरे को बता रहे थे लुसींडा भी married थी और भी एक दूसरे के बारे में इनोंने जान लिया उसके बाद अपने अपने way में चले जाते है पर चार्स को उसकी बहुत ही याद आ रही थी तो इस वज़े से जहाँ पर वो काम करती है इसकी website पर उसने उसका number निकाला उसे call करकर रात में date के लिए बुला लेता है लुसींडा भी यहाँ आ गई थी चार्स ने लुसींडा को उसके husband के बारे में पूछा तो कहती है वो हमेशा अपने काम से टाउन से बाहरी रहता है काम करते गए थे हमें एक दूसरे को time ही नहीं दे पाते चार्स ने भी अपनी बेटी की condition के बारे में लुसींडा को बताया उन husband wife में अब कुछ भी romance नहीं था इसके बाद यह drink करते है और चार्स उसे किस कर लेता है लुसींडा ने कहा कि हम यहाँ कर क्या रहे है आज तक मैंने मेरे husband पर cheat नहीं किया है यह दोनों बात कर रहे थे तब एक आदमी लुसींडा को अप्रोच करता है वह बहुत ही बत्तमीज था चार्स ने जब उसे रोकनी की कोशिश की तो चार्स को भी गाली देता है तो चार्स ने एक जूरस उसे पंच मारा इसके बाद यह दोनों होटेल के बाहरा है और चार्स फिर से उसे किस कर लेता है फिर एक कैब में होटेल में जा रहे थे चार्स जो होटेल सेजिस कर रहा था इसे लुसिंडा मना करती है एक ऐसे होटल को उसने चूस किया जहाँ पर उसका हस्बन ना आ है आकर एक रूम इन्होंने भूक कर ली ये इंटिमेट होने लग रहे थे तब ही वहाँ पर एक गुंडा पहुच जाता है चार्स भी बहुत डर गया कहता है तुम्हें जितने भी पैसे चाहिए वो सब तुम ले सकते हो ये गुंडा सिर्फ पैसे लेकर मानने वालों में से नहीं था उसे चार्स को जखमी कर दिया उसके सामने लुसिंडा को जबरदस्ती करता है इसके बाद वो यहाँ से चला गया उसे जब होश आया तो बहुत ही गिल्टी महसुस करता है ये उसी की वज़े से लुसिंडा के साथ ये सब हुआ वो बैचारी बहुत ही ज़ादा अपसेट थी चार्स ने कहा कि मैं पुलिस को कॉल करता हूँ लुसिंडा कहती कि बीज ऐसा कुछ भी मत करो मेरे हस्बन को पता चल जाएगा थोड़ी मलंपट्टी करने के बाद ही दोनों काम पर चले गए चार्स बहुत ही इंजोर था तो उसके बाद से देखकर कहते हैं कि आज घर जाकर आराम करो इतना काम करने की कोई भी ज़रूत नहीं है घर आकर वो अपनी वाइफ को बताता है कि एक गुण्डे ने मुझे लूट लिया उसे से फाइट में सब हुआ है चार्स को फिर से उस गुण्डे का कॉल आता है गुण्डे का नाम है लरोश लरोश ने उसे का कि मुझे 20,000 डॉलास चाहिए वरना तुम जो भी सब कर रहे थे इस सारी चीज़े तुमारे वाइफ को में बता दूँगा इसके बारे में डिसकस करने के लिए चार्स लूसिंडा के पास पोचा थोड़े पैसे लुसिंडा उसे दे देती है कहती है मेरे हजबन को पता ना चले इस वज़े से सिर्व में इतने ही पैसे दे सकती हूँ चार्स के पास जो भी पैसे थे इस सारी अपनी बेटी की टीटमेंट के लिए है वो इसमें से कुछ भी पैसे ले नहीं सकता फिर अपने कमपनी के अकाउंट से 20,000 डॉलर्स के उसने चोरी कर ली ये अगली दिन डिसाइड़ लोकेशन पर जाकर लरोश को दे देता है जाते जाते भी लरोश उसे मार कर गया चार्ल्स बहुत डिस्टब था तो अपने बॉस से बात करता है कहता है मैंने मेरी वाइफ पर चीट किया बॉस कहते है कि हर कोई चीट करता है इस बात को तुम ज़्यादा सिरियसली मत लो वर्क ब्रेक में चार्ल्स स्मोकिंग कर रहा था तो उसका फ्रेंड भी उसके पास है वो कहता है हाई स्कूल में में भी स्मोक करता था पर फिर ड्रक्स लेने की वज़े से मुझे जेल में डाल दिया गया था चार्ल्स कहता है कि तुम्हारा जेल में एक्सप्रियंस कैसा था तो विंस्टन ने उसे का कि वहाँ सिर्फ जिन्दा रहने के लिए मुझे एक आदमी को मारना पड़ा था जेल में सब चीज़े आपको करनी पड़ती है रात में चार्ल्स जब फिर से घर जा रहा था तुसे लरोश का फिर से कॉल आया कहता है कि मुझे और भी पैसे चाहिए चार्स उस पर गुसा हो गया कहता है कि मैंने तुम्हें अभी तो पैसे दिया अब मेरी जिन्दगी से चले जाओ लरोश कहता है कि अगर तुम यही चाहते हो तो एक बार मुझे 100,000 डॉलर्स देतो इसके बाद तुम मुझे फिर से कभी भी नहीं देखोगे चाहस ने अचानक से रियलाइस किया कि लरोश के पास उसका ये नंबर कैसे है एक कॉल उसे लरोश ने उसके घर से किया था घर बोचने पर लरोश उसके वाइफ से इस तरह किसे बात कर रहा था कि जैसे हो चाहस का फ्रेंड यो चाहस बहुत डर जाता है जब उसकी वाइफ यहाँ से चली गए तो लरोश को मारने वाला था पर लरोश उसे इंजूर करकर चला जाता है चाहस ने सब कुछ बाते अपने लॉयर को बता है पर लॉयर कहता है जब लरोश ने तुम पर पहली बार हमला किया था तब ही तुमने पुलिस के पास जाना चाहिए था अब तुम जादा कुछ कर नहीं सकते है चाहस बहुत यह अपसेट था तो इवनिंग में ड्रिंग लेने के लिए विन्स्टन के साथ आया सारी सिचुएशन उसे बता देता है विन्स्टन कहता है कि कोई भी बड़ी बात नहीं है मैं जाकर उसे धमका कराता हूँ और इसके बाद तो तुम्हें तंग नहीं करेगा इस काम के लिए चाहस से ओर 10,000 डॉलर्स मांगता है चाल्स भी देने के लिए रेडी था चाल्स ने फिर से अपने कमपनी से 10,000 डॉलर्स चुरा लिये थे रात में फिर वो विन्स्टन के साथ उस लोकेशन पर पहुँच गया पर पीछे से लरोज डारेक्ली विन्स्टन को मार डालता है वो चाल्स पर गुसा हो गया कहता है अब मुझे जल से जल बाकी पैसे भी चाहिए चाल्स यहाँ से निकल जाता है तभी वहाँ पर एक सेक्स वरकर आके उस लेडी को मना कर देता है और विन्स्टन की डेट बोड़ी को उसने छुपा लिया पेट्रोल करते हुए वहाँ पर बुलीज भी पोड़ चुके थे पर विन्स्टन की डेट बोड़ी उन्हें नहीं दिखती तो वहाँ से चले जाते है चाल्स फिर नदी के पास आकर विन्स्टन और उसकी गाड़ी नदी में टाल जेता है पर पूरी तरीके से नदी में जा नहीं सके जल्दी से वहाँ से वह भाग गया अगली दिन इसकी इन्वेस्टिकेशन करने के लिए पुलीस ओफिसर चाल्स के ओफिस में आया वो एक्चुल में विन्स्टन का कजन था चाल्स प्रिटेंड करता है कि उसे इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था डिरेक्ट्टू से बात करना चाहता था तब ही उसे लरोश का कॉल आ गया फोन पर लरोश चाल्स को लुसिंडा की चीखे सुनाता है चाल्स डर गया अपनी बेटी के लिए उसने सब कुछ जो पैसे रखे थे इस सारे उसने बैंक से निकाल लिया लरोश के लोकेशन पर आकर उसे पैसे वो दे देता है पैसे लेकर वहाँ से चला गया लुसिंडा को चाल्स के लिए बहुत ही बुरा लगता है क्योंकि सारे पैसे चाल्स ने अपनी बेटी के लिए रखे थे रात में चाल्स फेसे डिरेक्ट्टू से मिला डिरेक्ट्टू से अलग-अलग टाइप के क्वेशन बुशता है पर चाल्स ने कुछ भी कन्फरम नहीं किया वो बहुत ही जादा गिल्टी महसुस कर रहा था तो अपनी वाइफ को बताता है कि सारे पैसे चले जा चुक्या है पर वो इसे वापस लाने वाला है अपने लॉयर से उसने बात कि जाकर वो पुलिस को सब को चीज़े बताने वाला था पर उसे पहले वो लुसिंडा से मिलने के लिए आया ओफिस के रिसरप्शनिस से उसे पता चलता है कि लुसिंडा उस ओफिस में सिर्फ एक टेंपरेरी जॉब कर रही थी वहाँ पर उसे कोई भी पोजिशन नहीं है चार्स इस बात से हैरान हो गया जिस लुसिंडा के घर पर चार्स ने लरोश को सारे पैसे दिये थे इस जगा पर वो पोज़ गया तो वहाँ से उसे पता चलता है कि वह घर रेंड का था घर की एजन उसे ब्रोशर दिखा दिये इस ब्रोशर में छोटी बच्ची का जो फोटो था यही फोटो लुसिंडा ने चार्स को दिखाये था इसका मतलब है लुसिंडा ने उसे जो भी कहा यह सब एक जूट था फिर वो लुसिंडा को धुणने के लिए हमेशा जो टेंड लेती है इस टेंड को धुणने लग गया आज लुसिंडा किसी और के साथ थी इन दोनों का वो पीछा करता है उस आदमी को जब उसने छोड़ दिया तो लरोश है मिली एक्च्वल में लरोश उसका बॉइफ्रेंड था जो भी सब होआ था यह इन दोनों ने मिलकर प्लान किया था पूरे दिन चास लुसिंडा का पीछा करता है जिस होटेल में उसे लेकर आई थी आज रात फिर से किसी और को इस होटेल में लेकर आई है चास ने उनकी रूम के साइट का रूम भूक कर लिया लुसिंडा उस आदमी के साथ इंटिमेट हो रही थी तब लरोश आकर उस आदमी को धमकाने वाला था चास ने इस अब देखा और लरोश को बेहोश कर देता है बाहर लरोश का और एक आदमी है पर अब तक उसका ध्यान नहीं गया चास लरोश को घसिट्टी घसिट्टे लुसिंडा के रूम में लेकर आई लुसिंडा जैस आदमी के साथ थी उसको जब समझ मिने आता कि हो क्या रहा है वे चास ने उसे सब कुछ समझा दिया लुसिंडा कहती कि मैं इस आदमी को जानती भी नहीं चास कहता है कि मुझे मेरे सब पैसे आप वापस चाहिए बात करते करते लरोश को भी होश आ गया वो गयता है तुम्हें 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 पैसे वापस नहीं मिलने वाले है लुसिंडा भी डर गई थी वो लरोश को कहती है कि पैसे दे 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 और हम यहाँ से चले जाएंगे लरोज चार्स से कहता है कि इसे तो बहुत बुरा लगा था यह तुम्हारे बेटी की पैसे हमने ले लिया लरोज और लुसिंडा लड़ रहे थे तो जिस आदमी के साथ वो आई थी वो अचानक से इन पर हमला कर देता है मौके का फायदा उठाकर लरोज न उस आदमी को मार दिया वो चार्स को अभी मारने वाला था पर उसके बुलेट खतम हो गये गुलियों की आवाज सुनकर लरोज का आदमी अंदर आ रहा था चार्स ने उसकी गन ले ली और लरोज को मार डाला वो आदमी चार्स पर भारी पढ़ने लग गया था तब ही चार्स ने गन लेकर उसे विमार डाला ये सब गुलिया जब चल रही थी तो इसमें लुसिंडा की भी डेथ हो जाती है थोड़ी दर में यहाँ पर सब पूलीस विगरा है चार्स से जब पूछा जाता है तो चार्स ने कहा कि मैं सामने की कमरे में था मुझे सिर्फ कुछ आवाजी सुनाई दी थी उस पर कोई भी ज़्यादा शक नहीं करता जब वो नीचे लॉबी में आया तो उसने नोटिस किया कि लगेज में उसकी बैक पड़ी हुई है इस पर उसका नाम लिखा हुआ था तो अपनी आइडेंटिटी दिखा कर वो सारे पैसे लेकर चला गया उस पर किसी ने भी शक नहीं किया आज जब वो अपने आफिस में काम पर पहुचता है तो उसके बॉस को उसके चोरी के बारे में पता चल चुका था बॉस ने चार्ल्स को कहा कि जो भी बैसे तुमने लिये है ये तुम वापस कर देना और कोड तुमें कोई भी सजा नहीं देगा वो फिर से अपनी जॉब कंटिनू कर सकता है क्योंकि उसका बॉस उस पर ट्रस्ट करता था उसे पता था कि चार्ल्स आजकल किसे ना किसी ट्रबल में है पर वो बता नहीं पा रहा चार्ल्स भी इस बात के लिए मान जाता है अब मूवी में थोड़ा डाइम गुजर चुका है चार्ल्स को सजा के तोर पर कम्यूनिटी सर्वीस मिली तो अब उसे जेल में जाकर वहाँ के कैदियों को कुछ सिखाना होता है एक दिन उसने सब लोगों को ऐसे लिखने के लिए कहा था इसमें उसे एक नोटबुक मिलती है जहाँ पर चार्ल्स ने जो भी किया यह सब कुछ चीज़े लिखी हुई थी नोटबुक के पीछे लिखा हुआ था कि तुम मुझे लॉंडर रूम में मिलो चार्ल्स के पोच जाने के बाद सब लोग वहाँ से चले जाते है यहां हम देखते हैं कि लरोज अब भी जिन्दा है लरोज कहता है कि जब मुझे पता जला कि तुम यही टीच कर रहे हो तो मुझे बहुत अच्छा लगा लरोज उसे मारने वाला था तब ही चार्ल्स उसके पेट में एक बूढन चाकू डाल देता है चार्ल्स ने कहा मैंने जान बुझ कर इसी जेल को छूज किया था जिस चाकूस उसने लरोज को मारा यही चाकू विन्सटन ने उसे किफ्ट किया था फाइनली चार्स ने विंस्टन का बदला ले लिया लरोश के डेट के बाद सबकी investigation होती है इसका जो डिरेक्ट्टू था ये विंस्टन का ही cousin है डिरेक्ट्टू को सब कुछ बात पता चल गई थी कि actual में हुआ क्या था पर विंस्टन का बदला चार्स ने लिया इस बात की वज़े से उसे जाने देता है सारे evidence को cover up कर लेता है नेक सीन में हम चार्स के घर पर देखते हैं कि उसके बेटी का अब operation हो चुका था वो अब school भी जा सकती थी चार्स और उसके wife का भी relationship अब repair हो चुका है यह सब लोग अब बहुत खुश थे और यही बरे movie एंड हो जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे like कर दीजेगा मैं बहुत सारी इस तरी के movies लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon ने मत भूलेगा हम वीर से मिलेंगे और एक नमूई के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखे है